नमस्कार दोस्तों, Apna Desh चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भगवान भोलेनाथ के सभी भक्तों को मेरा कोटि कोटि प्रणाम। दोस्तों, अगर आप भी भगवान भोलेनाथ के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट में ज़रूर से लिखें जय भोलेनाथ। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रदोष व्रत से रिलेटेड जो सवाल जो सवाल है उनके बारे में। बहुत सारे कन्फ्यूजन्स बहुत से लोगों को, तो उन सभी सवालों को मैंने लिया है। अगर कोई सवाल, कोई क्वेश्चन अगर आपका रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों जान लेते हैं कि प्रदोष व्रत कब से शुरू करना चाहिए, जो नए शुरू करते हैं उन्हें कब से शुरू करना चाहिए, क्या शुक्ल पक्ष से ही शुरू करें, व्रत को बीच में छोड़ सकते हैं या नहीं, पीरियड्स आ जाए तो क्या करें, प्रदोष का समय क्या होता है, यानी कि प्रदोष काल एक्चुअल में होता क्या है, क्या हम सुबह के समय पूजा कर सकते हैं। एक्चुअली ये क्वेश्चन जॉब वालों के लिए होता है कि शाम के समय पूजा वो कर नहीं सकती तो वो पूजा किस समय समय करें। प्रदोष व्रत की सही विधि क्या है, क्या प्रदोष व्रत में हवन करना ज़रूरी है। साथ ही सबसे बड़ा सवाल दोस्तों व्रत के खाने को लेकर आता है कि बेसिकली भगवान भोलेनाथ से रिलेटेड जो व्रत होते हैं उनमें मीठा भोजन किया जाता है। दोस्तों नमक जो है वो नहीं खाया जाता है, लेकिन इसीलिए प्रश्न उठता है कि क्या हम नमक का खाना खा सकते हैं, क्या हम अन्न खा सकते हैं। तो इससे रिलेटेड पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। साथ ही उद्यापन कितने व्रत करने के बाद करना चाहिए, उद्यापन की विधि क्या है, उद्यापन के बाद भी क्या व्रत को कंटिन्यू रखना चाहिए। आप पहले जान लेते हैं एक्चुअल में ये प्रदोष व्रत होता क्या है। दोस्तों प्रदोष व्रत भगवान शिव जी की आराधना का सबसे सुगम और सरल माध्यम है। एक्चुअल में प्रदोष का जो समय होता है, यानी कि सूर्यास्त और रात्रि के होने के पहले का जो समय होता है, उस समय भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती एक साथ होते हैं और सभी देवी देवता उनकी पूजा आराधना कर रहे होते हैं। तो इस शुभ समय में जब हम पूजा करते हैं तो हमें पूजा का कई हज़ार गुना फल मिलता है और जो भक्त होता है उसकी जो भी मनोकामना होती है उसे भगवान भोलेनाथ तुरंत ही पूर्ण कर देते हैं। और त्रयोदशी व्रत का फल दो कर देते हैं और त्रयोदशी व्रत का फल दो गोदान के बराबर माना गया है। साथ ही दोस्तों त्रयोदशी के व्रत को करने से जन्म जन्मांतर के जितने फेर होते हैं वो खत्म होते हैं, इंसान को मोक्ष की प्राप्ति होती है। साथ ही जीवन की सभी मनोकामनाएं जो है वो भगवान भोलेनाथ की कृपा से पूर्ण हो जाती है। और हिंदू चंद्र कैलेंडर के अनुसार जो ये प्रदोष का व्रत है वो चंद्रमास के तेरहवें दिन यानी कि त्रयोदशी के दिन रखा जाता है।
और प्रदोष के दिन भगवान शिव जी की पूजा करने से व्यक्ति के पाप धुल जाते हैं और उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। और हर महीने में कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की दो व्रत रहते हैं और प्रत्येक त्रयोदशी के व्रत को प्रदोष व्रत कहा जाता है। सूर्यास्त के बाद और रात्रि के आने के पहले का समय जो है दोस्तों वो प्रदोष काल कहलाता है। इस व्रत में भगवान शिव जी की पूजा की जाती है। हिंदू धर्म में व्रत, पाठ, उपवास आदि का बहुत अधिक महत्व माना। सच्चे मन से व्रत करने पर व्यक्ति को मन चाहे वस्तु की प्राप्ति होती है। वैसे तो हिंदू धर्म में हर महीने की प्रत्येक तिथि को कोई ना कोई व्रत या उपवास रहता है, लेकिन दोस्तों प्रदोष और एकादशी दो व्रत हैं जिनका महत्व अत्यधिक है। और शास्त्रों के अनुसार महीने की दोनों पक्षों की त्रयोदशी में शाम के समय को प्रदोष कहा जाता है। और इस समय जो है आपने पूजन अर्चन करने से आपकी सारी मनोकामनाएं जो है वो पूर्ण हो जाएंगी। लेकिन दोस्तों अब सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि इस व्रत को शुरू कब करना चाहिए। दोस्तों इस सवाल का सीधा सा जवाब ये है कि आपकी इच्छा क्या है, आप इस व्रत से क्या चाहते हैं, क्योंकि ये काम्य व्रत है, किसी न किसी कामना के पर्पस के लिए हम इस व्रत को करते हैं। दोस्तों अलग-अलग वारों के अनुसार प्रदोष व्रत के लाभ जो है वो अलग-अलग होते हैं। तो जिस पर्पस के लिए आप व्रत कर रहे हैं उस दिन से आपने व्रत को व्रत को शुरू करना होता है। जैसे रविवार को पड़ने वाले प्रदोष व्रत से आयु वृद्धि तथा अच्छा स्वास्थ्य का लाभ होता है, यानी कि आप हेल्थ के लिए, अच्छी हेल्थ के लिए और आयु वृद्धि के लिए, यानी जिनकी आयु छोटी होती है, कोई बहुत बड़ा इशू है हेल्थ को लेके, तो उन लोगों को रवि प्रदोष व्रत से जो है प्रदोष व्रत स्टार्ट करना चाहिए। और सोमवार के दिन त्रयोदशी पड़ने पर किए जाने व्रत वाले व्रत से आरोग्य की प्राप्ति होती है, साथ ही इंसान की सभी इच्छाओं की पूर्ति होती है। और जो लोग दोस्तों रोगों से मुक्ति चाहते हैं, अच्छा स्वास्थ्य का लाभ चाहते हैं, उन्हें मंगलवार की त्रयोदशी यानी कि भौम त्रयोदशी से प्रदोष व्रत स्टार्ट करना चाहिए। और सभी मनोकामनाओं की इच्छा की पूर्ति के लिए बुध प्रयोग बुध प्रदोष व्रत को आपको करना चाहिए। गुरुवार के दिन पड़ने वाले व्रत से आपके सभी शत्रुओं का नाश होता है, यानी कि आपके दुश्मन अगर आपने गुरुवार के प्रदोष व्रत से प्रदोष व्रत स्टार्ट करना चाहिए। और जो लोग सौभाग्य चाहते हैं, दाम्पत्य सुख चाहते हैं और जिन्हें अगर शादी नहीं हो रही, विवाह में अड़चने आए, तो उन सभी लोगों को शुक्रवार के यानी कि शुक्र प्रदोष व्रत से प्रदोष व्रत को स्टार्ट करना चाहिए। और, और संतान सुख की कामना करने वाले इंसानों को शनि प्रदोष व्रत से इस व्रत को स्टार्ट करना चाहिए। यानी दोस्तों आपने जो आपकी इच्छा है उस दिन पड़ने वाले प्रदोष से आपने व्रत स्टार्ट करना चाहिए और शुक्ल पक्ष से ही व्रत को स्टार्ट करना चाहिए। जब भी आप दोस्तों कोई भी व्रत नया शुक्ल पक्ष में अगर जब व्रत पड़े तब आपने उस व्रत को स्टार्ट करना है। जैसे अगर आप चाहते हैं कि आपको संतान की प्राप्ति हो तो शुक्ल पक्ष के शनिवार को जब त्रयोदशी आए तब आपने ये प्रदोष व्रत उठाना चाहिए, उसी दिन से आपने व्रत को शुरू कर लेना चाहिए। अब दूसरा सवाल ये आता व्रत को शुरू कर लेना चाहिए। अब दूसरा सवाल ये आता है कि एक बार व्रत शुरू करने के बाद में क्या हम व्रत छोड़ सकते हैं? दोस्तों सोलह सोमवार का व्रत हो चाहे प्रदोष का व्रत, ये ऐसे व्रत हैं जो एक बार लेने के बाद में जब तक पूरे नहीं होते बीच में बिल्कुल भी नहीं छोड़े जाते छोड़े जाते हैं। अगर आपने प्रदोष व्रत स्टार्ट करा है तो आपने कंटिन्यू रखना है। इसके साथ ही दोस्तों बहुत से लोगों को ये कन्फ्यूज़न हो जाता है कि जैसे उन्होंने शनि प्रदोष व्रत से प्रदोष व्रत स्टार्ट करा है तो क्या जब शनिवार को ही प्रदोष व्रत आए तब व्रत करें? ऐसा नहीं दोस्तों, आपने शनि प्रदोष से स्टार्ट करके हर साल व्रत करना है, आपने व्रत बीच में नहीं छोड़ना है। अगर आप व्रत छोड़ देंगे तो आपका व्रत खंडित हो जाएगा, इस बात का ख्याल रखें। आपने शुरू उस वार से करना है और फिर हर महीने के दोनों व्रतों को आपने करना है। अगली समस्या ये आती है कि लेडीज़ लोगों की अगर पीरियड्स आ जाए तो क्या करें तो क्या करें? दोस्तों पीरियड्स अगर आ जाते हैं तो व्रत आपने करना है, लेकिन पूजा आपके घर में जो कोई भी इंसान है उनकी मदद से आपने कंप्लीट करवा लेनी चाहिए। अब आगे सवाल ये आता है कि प्रदोष का सही समय क्या होता है, प्रदोष के समय की गणना कैसे करें? प्रदोष काल की गणना जो है जो है इस तरह से करें कि आपके यहाँ जो सूर्यास्त का समय दिया है, वैसे पेपर में ये सब में टाइम मिल जाता है कि आपके यहाँ का सूर्यास्त का समय क्या है, तो सूर्यास्त के समय से डेढ़ घंटा पहले और एक घंटा बाद में, यानी कि लगभग ढाई घंटे का जो ये समय रहता है, इस समय के बीच में आपने पूजा कर लेनी। लगभग आप साढ़े आठ के बीच में, यानी कि साढ़े छः से साढ़े आठ के बीच में आप पूजा कर सकते हैं। ये हमारे भारतीय समय के अनुसार कहीं पे भी प्रॉब्लम नहीं देगा। इस बीच में जो है वो आप पूजा कर सकते हैं। और अगर सेफ साइड लेना चाहते हैं तो पौने सात से लेकर आप आठ बजे के बीच में पूजा कर लें, तब भी आप प्रदोष काल में आप आठ बजे के बीच में पूजा कर लें, तब भी आप प्रदोष काल में ही पूजा कर पाएंगे। और इसके साथ ही दोस्तों सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि लोग जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए पॉसिबल नहीं होता कि वो प्रदोष काल में पूजा करें, तो क्या वो सुबह के समय पूजा कर सकते हैं? दोस्तों प्रदोष काल में ही पूजा पूजा करना इस व्रत का सबसे बड़ा नियम होता है, क्योंकि ये है ही प्रदोष व्रत।
लेकिन दोस्तों जो लोग व्रत करने की इच्छा करते हैं, इच्छा रखते हैं, लेकिन इस समय पूजा नहीं कर सकते, वो सुबह के समय में भी भगवान भोलेनाथ की पूजा कर सकते हैं। लेकिन कोशिश ये करें कि शाम के समय प्रदो, प्रदोष के समय वो ज़रूर भगवान भोलेनाथ का ध्यान करें। अगर पूजा ना भी कर पाए तो थोड़ा समय प्रदोष काल में निकाल करके वो भगवान भोलेनाथ का ध्यान कर ले, इससे भी उनको जो है प्रदोष व्रत का पूरा पूरा लाभ मिल जाएगा। अब जान लेते हैं कि दोस्तों आपने प्रदोष व्रत की जो पूजा है वो किस तरह से करनी है। आपने त्रयोदशी के दिन जल्दी उठना चाहिए और आपने सुबह के काम निपटाने के बाद में फ्रेश कपड़े पहनने चाहिए, बिल्कुल धुले हुए आपने जो है वो कपड़े पहनने चाहिए। उसके बाद में आपने एक चौकी लगानी है, उसके पर ऊपर आपने भगवान श्री गणेश जी को, माता पार्वती और भोलेनाथ जी को जो विराजित विराजित कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों पूजा का जो बेसिक सामान है वो वही होता है जो आप एक सोलह सोमवार या सोमवार की पूजा में यूज़ करते हैं, जैसे पंचामृत हुआ, गंगा जल हुआ, भगवान भोलेनाथ को चढ़ाए जाने फूल जैसे कि मदार का फूल हुआ, बिलपत्र हुए और जो धतूरा इत्यादि फल है वो, नहीं तो कोई ऋतुफल, और नैवेद्य के रूप में आप कोई मिठाई जो है मावे की वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये सब पूजन की सामग्री आपने रख लेनी है, चंदन इत्यादि वो घस कर रख लेने, अक्षत रख लेने हैं और इस तरह से पूजन सामग्री को चौकी के पास रख लें। फिर आपने भगवान भोलेनाथ को पंचामृत से स्नान कर फिर आपने भगवान भोलेनाथ को पंचामृत से स्नान करवाना चाहिए, जल से स्नान करवाना चाहिए, गंगा जल से स्नान करवाना चाहिए। गणेश जी की पूरी विधि विधान से पूजा करके फिर ही आपने भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करना चाहिए, माता पार्वती की पूजा करनी चाहिए। और माता पार्वती की आप पूजा करें तो आप जोड़ा ज़रूर से बनाना चाहिए, बहुत ही अच्छा माना जाता है वैवाहिक जीवन के लिए। और अगर आप मंदिर में पूजा कर रहे हैं और वहाँ पे शिव पार्वती दोनों हैं तो आपने जोड़ा ज़रूर से पहनाना चाहिए, ख़ास तौर पर उन लोगों को जो शादी की इच्छा से इस व्रत को कर रहे हैं। तो इस तरह से पूरे विधि विधान से आपने पूजा कर लेनी है। और पूजा करने के के बाद में दोस्तों, और पूजा के लिए एक चीज़ और ख्याल रखें दोस्तों कि जब आप बैठते हैं, चौकी की लगाते हैं, तो आपने उत्तर पूर्व मुखी या तो ईशान कोण की तरफ मुख करें या फिर उत्तर या पूर्व की तरफ मुख करके बैठे। और आसन का जो चयन है, कुशा के आसन का इस्तेमाल करें, नहीं तो कोई ऊनी मोटे ऊनी आसन का आपने चाहिए। पूरी पूजा कंप्लीट कर, करते समय भी आपने ओम नमः शिवाय का जाप करते रहे या महामृत्युंजय मंत्र जो है उसका आप जाप कर सकते हैं। और इस तरह से आपने पूजा करनी है। पूजा के बाद में हवन करना चाहिए दोस्तों। हवन के लिए आप गोबर के कंडे या समिधा का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। और हवन कोई लंबा चौड़ा नहीं, एक सिंपल सा आप 108 बार भगवान भोलेनाथ की किसी भी मंत्र को लेकर 108 बार आपने घी के साथ जो है वो हवन करना चाहिए। जो भी नैवेद्य रखा है या खीर रखी तो उनको आपने अग्नि में घी के साथ जो है वो अर्पित करते रहना और मंत्र जाप करना। इस तरह से आप बहुत सिंपल तरीके से जो है वो हव वो हवन कर सकते हैं। लेकिन सवाल ये भी आता है क्या हवन ज़रूरी है? दोस्तों हवन करने से घर का जो वातावरण है वो शुद्ध होता है, पवित्रता आती है, इसीलिए हवन करना चाहिए। लेकिन अगर आप मंदिर में पूजा कर रहे हैं, हवन नहीं कर पा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। अब ये सवाल ये आता है कि व्रत में क्या खाएं, व्रत में क्या खाएं? दोस्तों बेसिकली जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि भगवान भोलेनाथ के व्रत में मीठा भोजन किया जाता है, चाहे वो सोलह सोमवार का व्रत हो, चाहे श्रावण सोमवार, कोई भी भगवान भोलेनाथ से रिलेटेड सभी व्रतों में मीठा भोजन किया जाता है। और पूरे दिन बहुत से जो बेसिक नियम से व्रत चल व्रत करते हैं, शाम तक कुछ नहीं खाते, चाय दूध भी नहीं लेते। लेकिन दोस्तों सभी का शरीर इस तरह से साथ नहीं देता है, तो जैसे आपका शरीर साथ दे उसी नियम के साथ आप व्रत शुरू करें और जिस नियम से शुरू करें उसको आपने कंटिन्यू रखना है। यानी कि अगर आप चाय दूध लेकर व्रत कर रहे हैं तो आप सुबह में सुबह में पूजा करके एक बार चाय दूध ले सकते हैं, फिर शाम की पूजा करने के बाद में आप फलाहार का जो भोजन होता है, जैसे कि फ्रूट्स वगैरह तो है ही, ड्राई फ्रूट्स के अलावा आप साबूदाना हुआ या जो आलू इत्यादि हैं, जो बेसिक जो हम व्रत में खाते हैं वो ले सकते हैं। और व्रत का नमक ले सकते हैं, जो साधारण सिंपल नमक है वो आपने नहीं लेना चाहिए। लेकिन जो लोग इच्छा तो रखते हैं लेकिन फिज़िकली बहुत वीक हैं, वो एक समय भोजन भी कर सकते हैं शाम की पूजा के बाद में। तो दोस्तों ये कम्प्लीटली आपके खुद के शरीर पर है कि आप किस तरह का व्रत कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों अगर आप व्रत करते हैं तो पूरे दिन और पूरे के बाद में व्रत कंप्लीट हो गया और खा लेते हैं, तो इस तरह से नहीं करना चाहिए दोस्तों। सूर्योदय से लेकर अगले दिन सूर्योदय तक आपने व्रत करना है। अगले दिन सुबह ही आपने फिर से पूजा इत्यादि करके व्रत का पारण करना चाहिए। व्रत का पारण आप कोई भी फ्रूट है, कोई भी चीज़ खाकर जो है वो आप व्रत का पारण कर सकते हैं। और और दोस्तों व्रत की जो कथा होती है वो आप जिस दिन जो व्रत रहे, जो वार रहे, उसके अकॉर्डिंग आपने कथा जो है वो प्रदोष व्रत के दिन सुननी चाहिए। और अब दोस्तों सवाल आता है कि उद्यापन कितने के व्रत के बात करें तो दोस्तों बेसिकली ये व्रत एक साल तक किया जाता है, यानी कि कम से कम चौबीस व्रत आप ये व्रत एक साल तक किया जाता है, यानी कि कम से कम चौबीस व्रत आप करें। और अगर अधिक मास है तो आपने छब्बीस व्रत कंप्लीट होने के बाद में उद्यापन करना चाहिए। और दोस्तों उद्यापन करने के बाद ही आप पर है, आप चाहें तो व्रत छोड़ सकते हैं और बहुत से लोग जो है वो कंटिन्यू रखते हैं, तो आप कंटिन्यू भी रख सकते हैं। वो चौबीस या छब्बीस व्रत कंप्लीट होने के बाद में, यानी कि पच्चीसवां या सत्ताईसवें व्रत वाले दिन जो है उद्यापन किया जाता है। अब जान लेते दोस्तों उद्यापन हमने किस तरीके से करना चाहिए। दोस्तों उद्यापन के लिए अगर अधिक मास है तो सत्ताईसवें त्रयोदशी व्रत के दिन उद्यापन होगा और अगर और अगर नॉर्मल साल है तो आपने पच्चीसवें प्रदोष व्रत के दिन तैयारी करनी है। और प्रदोष व्रत के पहले दिन ही आपने गणेश जी का पूजन आह्वान करना चाहिए, रात्रि जागरण करना चाहिए, फिर चौकी बहुत अच्छे से सजा कर आप जैसे डेली पूजा करते हैं वैसे ही पूरी पूजा उसी तरीके से रहेगी। कि इसके लिए आपने दोस्तों अब हवन जो है उसकी संकल्प संख्या बढ़ा सकते हैं और आहुति के लिए खीर का आपने इस्तेमाल करना चाहिए और पूरे विधि विधान से जैसे आपकी डेली की पूजा है वैसे ही आपने पूजा करनी। हवन समाप्त होने के बाद में भगवान भोलेनाथ की आप आरती करें, शांति पाठ आप कर सकते हैं और इस दिन उद्याप उद्यापन के दिन आप दो ब्राह्मणों को भोजन करवा सकते हैं और अपने सामर्थ्य के अनुसार दान दक्षिणा देकर आपने व्रत को कंप्लीट करना है। और उस दिन आपने जिस उद्यापन वाले दिन जो है आप नॉर्मल खाना जो प्रसाद के रूप में आपने बनाया है वो अपने सह परिवार जो है वो ग्रहण कर लेना। तो इस तरीके से दोस्तों आपने प्रदोष व्रत में हर तरह की खुशियाँ लाता है और जीवन के हर संकट से हमें बचाता है। दोस्तों अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इसे शेयर ज़रूर से कीजिएगा। कोई क्वेश्चन क्वेरीज हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और भोलेनाथ के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट में ज़रूर से लिखें जय भोलेनाथ।